नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग cooling tower के टाइप्स के बारे में बात करेंगे। cooling tower कितने तरह के होते हैं इसके बारे में एक वीडियो ऑलरेडी बनाया था, जहां पे हमने ड्राफ्ट के को आधार कर लेकर के cooling tower को induced draft cooling tower, forced draft cooling tower और Natural Draft cooling tower में के बीच में क्लासीफाई किया था। उसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस देखे थे। वो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम लोग cooling tower के टाइप्स के बारे में बात करेंगे based on air and water flow direction. और इसको अगर आधार लिया जाए तो cooling tower दो तरह के होते हैं, एक तो counterflow cooling tower और दूसरा होता है cross flow cooling tower. और दोनों तरह के cooling tower इंडस्ट्री में दिखते हैं, इसलिए दोनों तरह के cooling tower के बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए, काउंटर फ्लो में मैंने बोला एयर और वाटर का जो फ्लो का डायरेक्शन है उसको आधार लेना है। तो देखिए, अगर मान लीजिए पानी का जो फ्लो है ऊपर से नीचे की तरफ हो रहा है और एयर का फ्लो है, है मान लीजिए नीचे से ऊपर की तरफ हो रहा है, तो ये देखिए एक दूसरे के काउंटर डायरेक्शन है, तो इसको काउंटर फ्लो डायरेक्शन बोलते हैं। और cross flow cooling tower में क्या रहेगा कि एयर का फ्लो तो हॉरिजॉन्टली हो रहा है, मान लीजिए ऐसे एयर का फ्लो हो रहा है और पानी का फ्लो ऊपर से नीचे हो रहा है, तो ये देखिए एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है, तो इसलिए इस तरह के cooling tower को cross flow cooling tower बोलते हैं। ठीक है, तो अगर इसी को आधार लेकर के अब हम ये दोनों तरह के जो cooling tower है इसके थोड़ा एडवांटेज और डिसएडवांटेज और क्या टिपिकल फीचर है उसके बारे में भी थोड़ा देखते हैं। तो इसमें आप देखिए कि पहले दोनों को इमेज देख लीजिए कि कैसे दिखते हैं, तो फिर थोड़ा इजी हो जाएगा अंडरस्टैंड करने के लिए। तो पहले मैं थोड़ा इमेज दिखा देता हूँ। ये जो cooling tower है इसमें देखिए पानी ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है और एयर नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो एक दूसरे से काउंटर फ्लो हो रहा है। ठीक है, तो ये counterflow cooling tower है। और मैं कुछ एग्जांपल और एक ये जैसे देखिए इसमें ये इसमें ऐसा होगा, ये counterflow cooling tower है। और ये जो यहाँ पे देखिए ये जो फिल है यानी पैकिंग है, ये जो फिल है इसमें एयर का फ्लो जो है वो ऐसे हो रहा है और पानी का फ्लो ऐसे हो रहा है, तो एक दूसरे क्रॉस हो रहा है ना, तो एयर यहाँ से निकल रही है और पानी ऊपर से नीचे की तरफ, तो ये cross flow है। तो ये थोड़ा ये एक्चुअल इसका एक्चुअल इमेज है, ये थोड़ा दोनों इमेज को दिमाग में रखते हुए और फिर अब हम लोग डिस्कस करते हैं आ, कि कैसे आ, दोनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो तो देखिए यहाँ पे अगर देखिएगा ये जो counterflow cooling tower में जो फिल है जहाँ पे एयर और वाटर का कांटेक्ट हो रहा है, उसके अलावा ये cooling tower का हाइट का ये एरिया जहाँ पे एयर इंटर हो रहा है ये अलग से देना पड़ रहा है। जबकि अभी आपने cross flow cooling tower देखा, cross flow cooling tower में ये जैसे फिल है और इसी हाइट पे एयर का इनलेट भी हो जा रहा है, तो एक्स्ट्रा हाइट आपको देने की जरूरत नहीं पड़ रही है। उसी तरह एक ड्रिफ्ट एलिमिनेटर के लिए एक और एक्स्ट्रा हाइट देना पड़ रहा है, जबकि यहाँ पे ड्रिफ्ट एलिमिनेटर भी इसी के अपोजिट लग गया।
एक्स्ट्रा हाइट देने की नहीं पड़ रही है। तीसरी बात, एक वाटर डिस्ट्रीब्यूशन का पूरा एक कंप्लीट हेडर देना पड़ता है counterflow cooling tower में, ठीक है। तो counterflow cooling tower में मैंने बताया भी था जब लास्ट पार्ट में जब cooling tower का जो components के बारे में मैं बात कर रहा था तो मैंने बताया भी था कि जैसे मान लीजिए हॉट वाटर का जो ये लाइन गई तो अंदर वो डिफरेंट बहुत सारे लाइनों में डिवाइड रहती है, ठीक है, पूरे एरिया में, क्योंकि यहाँ पैकिंग है ना, पैकिंग में चैनलिंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। हो सकता है कि पानी एक ही रास्ता पकड़ ले, एयर दूसरा रास्ता पकड़ ले, तो कांटेक्ट एकदम कम हो जाएगा। तो वो ना हो तो हर हर एक जगह पे पानी का फुहारा जाता है। तो इसके लिए ये पानी, ये लाइन आके इतने लाइनों में डिवाइड हो गए, फिर हर एक लाइन में आप समझ रहे हैं, यहाँ पे एक स्प्रे नोजल होगा, यहाँ पे एक स्प्रे नोजल होगा, इस तरह से रहता है, पूरी हर एक एरिया में डिवाइड हो जाएगा, इस तरह से ये रहता है, समझ गया। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन हेडर है ना, ये counterflow cooling tower का एक खासियत है, जबकि cross flow cooling tower में इस तरह के डिस्ट्रीब्यूशन हेडर के माने जो ये हेडर है, ये पाइप नेटवर्क इस तरह के देने की जरूरत नहीं पड़ती है। क्यों, हम जब cross flow cooling tower के बारे में बात करेंगे तो बताते हैं। तो ये सभी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आपको मैं थोड़ा इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज को बताऊं तो counterflow cooling tower में यहाँ पे क्या लिख रहा है कि because of the need for extended intake and discharge plenum, intake भी एक ये आ गया एक्स्ट्रा, ये भी एक पॉइंट एक्स्ट्रा आ गया, और डिस्चार्ज प्लेनम और use of high pressure spray system, मतलब वो पूरा एक डिस्ट्रीब्यूशन हेडर है। तो इसलिए cross flow counter flow cooling tower are physically higher and require more pump head and fan power compare to cross flow cooling tower for lower capacity, यानी छोटे छोटे जब cooling tower हो तो वहाँ पे काउंटर फ्लो को देखा गया कि उसमें फैन का भी पावर रिक्वायरमेंट बढ़ गया और पंप का भी पावर रिक्वायरमेंट बढ़ गया। पंप का पावर रिक्वायरमेंट इस डिस्ट्रीब्यूशन हेडर की वजह से बढ़ गया और फैन का पावर रिक्वायरमेंट क्योंकि एक्स्ट्रा ये एरिया भी कवर करना है, ये एरिया भी कवर करना है, ये है, तो ये सब की वजह से यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा पावर रिक्वायरमेंट हो जाता है। दूसरी बात, हालांकि लार्जर टावर्स में लो प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लगाया जाता है जिसकी वजह से ये इशू नहीं रहता है। दूसरा एक और चीज़ है कि ये जो counterflow cooling tower है ना, वो काफ़ी इनक्लोज्ड होता है। मैं आपको एक इमेज दिखाऊं, ये देखिए ये इमेज, यहाँ पे counterflow cooling tower में अंदर का पार्ट बाहर से तो आप नहीं देख सकते, यानी सनलाइट जो है वो बाहर नहीं, माने वाटर के डायरेक्टली कांटेक्ट में बहुत कम एरिया से, बस ये एरिया जहाँ पे एयर घुसना है उसको छोड़ दिया जाए तो मोस्ट ऑफ द पार्ट में सनलाइट यहाँ पे नहीं जा पाएगा, और सनलाइट नहीं जाएगा तो इसलिए एल्गी का ग्रोथ नहीं हो पाएगा। ये एल्गी ग्रोथ प्रॉब्लम, ये कूलिंग वाटर सिस्टम में एक बहुत बड़ा इशू रहता है। तो ये counterflow cooling tower का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। और आपको पता है अगर हीट ट्रांसफ़र की के इफिशियंसी के, के टर्म में देखा जाए तो हीट ट्रांसफ़र आपको पता है कि काउंटर फ्लो में अच्छा होता है, ये एक हीट ट्रांसफ़र का एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है, सबको पता ही है। और बिकॉज यहाँ पे आप क्लोजर टेम्परेचर अप्रोच तक जा पाते हैं, तो ये सब counterflow cooling tower के एडवांटेजेस हो गए।
अच्छा, अब, अब हम बात करते हैं cross flow cooling tower के बारे में। Cross flow cooling tower में मैंने जैसे बताया कि जो एयर होता है वो एयर आपका ऐसे इंटर करता है, एयर आपका हॉरिजॉन्टली इंटर कर रहा है, हॉरिजॉन्टली इंटर कर रहा है, और पानी जो है यहाँ पे ऊपर से आ रहा है पानी, तो ये आपका पानी, तो ये cross flow हो रहा है, ऐसे सिमिलर ये हो रहा है। तो ये जो एयर, उसके बाद एयर कुछ वाटर वेपर को, सॉरी वाटर ड्रॉपलेट को कैरी ओवर करेगा, तो इसके लिए एक यहाँ पे ड्रिफ्ट एलिमिनेटर भी है, उसी तरह इधर भी ड्रिफ्ट एलिमिनेटर है, और अल्टीमेटली एयर फैन की मदद से ऊपर चला गया। तो आपने देखा कि यहाँ पे एयर को इनलेट के लिए अलग से हाइट नहीं, ड्रिफ्ट एलिमिनेटर के लिए अलग से हाइट नहीं। और मजे की क्या बात है कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन हेडर है वो हेडर भी आप अगर देखोगे तो यहाँ पे एक पूरा पाइप नेटवर्क नहीं होता, बल्कि एक हॉट वाटर बेसिन है, हॉट वाटर बेसिन है। तो कहने का क्या मतलब है, जैसे कोल्ड वाटर बेसिन होता है ना, यहाँ पे पूरा एक, आप ऐसे समझो, मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूँ कि जैसे नीचे में कोल्ड वाटर आ जाता है ना और यहाँ से आपका पूरा पानी भर गया और आपका यहाँ से पंपिंग किया जाता है, उसी तरह जब ये cross flow cooling tower में, cross flow cooling tower में जो हॉट वाटर आता है ना, हॉट वाटर जैसे ये आया तो ये यहाँ पे पूरा भर जाता है, ये भर गया ये वाला, ये वाला पोर्शन में, और फिर वहां से ओरिफिस रहते हैं बहुत सारे छेद, ये पूरा क्रॉस सेक्शन में आप समझ लो कि ये पूरा ऐसे भर गया और यहाँ पे हर एक पॉइंट पे ओरिफिस रहेंगे और वो एक नो-, नोजल के थ्रू जाएंगे। तो एक वो बड़ी सी पाइपलाइन लगा के जो ब्रांचेज करना पड़ रहा है वो नहीं करके एक पूरा पुल बना दिया, यहाँ पानी आके भर गया, यहाँ पे पानी आके भर गया। और ये अब आप बोलोगे कि भाई ये तो ऐसा हमने काउंटर फ्लो में क्यों नहीं किया? तो काउंटर फ्लो में हम नहीं कर सकते थे। काउंटर फ्लो में इसलिए नहीं कर सकते थे क्योंकि काउंटर फ्लो में यहाँ पे अगर हम पानी का एक पुल बना देंगे तो एयर उसी रास्ते से जा रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा पानी को कैरी ओवर करके लेके चला जाएगा और वो फिर उसके ऊपर फैन है, फैन के ब्लेड को पूरा वो खराब कर देगा पानी जाने से, समझ गए। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे तो एयर का ये डायरेक्शन है ही नहीं, तो यहाँ पे आप पानी का एक पूल बना सकते हो इजीली, डिस्ट्रीब्यूशन हेडर देने की जरूरत नहीं। तो आप समझ पा रहे हो कि नहीं कि पूरा एक लेवल है, पानी का लेवल यहाँ पे भरा रहता है और पानी का लेवल भरा रहता है और उसके, उसके नीचे से बहुत सारे होल्स है, ओरिफिस है और उसी ओरिफिस से निकलता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक प्रेशर ड्रॉप का इशू कम रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा इसके पॉइंट्स पे डिस्कस करता हूँ। Water goes to hot water inlet basin located at the top of the field, distributed to fill through metering orifice. So pressure spray distribution system are not required, pressure drop. अब इसका एडवांटेज एक पॉइंट दिखा कि यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप कम होगा हॉट वाटर के हिसाब से, तो इस तरह से आपका पंप का पावर रिक्वायरमेंट घट गया। दूसरा रूटीन क्लीनिंग एंड और एयर का भी पावर रिक्वायरमेंट घट गया क्योंकि हाइट कम हो गई। अच्छा, क्लीनिंग और मेंटेनेंस के हिसाब से देखिए, तो यहाँ पे आप फील को ना हर टाइम देख सकते हैं, जबकि वहाँ पे counterflow cooling tower में फील जो है वो एक तरह से इनक्लोज था। आप यहाँ से आउटर साइड से तो फील कैसा है देख ही नहीं सकते, ये तो इनक्लोज्ड है। जबकि cross flow cooling tower में आपका देखिए ये पूरा एरिया आप इधर बाहर से भी फील देख सकते हो और ये यहाँ से अगर आप इधर कहीं एंट्री होने का है तो अंदर से भी देख सकते हो, दोनों साइड से आप फील को देख सकते हो। तो आपका इसके अलावा क्लीनिंग भी इजी है कि आप किसी एक सेक्शन को, इस सेक्शन को बंद कर दो, इस सेक्शन का पूरा क्लीनिंग कर सकते हो और ये cooling tower इधर से चल रहा है, समझ रहे हो। तो ये कूलिंग सेक्शनली इजी है, ठीक है। यहाँ पे एक देखिए एक रियल इमेज है, यहाँ पे देखिए ये पानी का एक यहाँ पानी यहाँ पे गया और यहाँ पे पूरा पानी का एक चैनल बन गया, बेसिन बन गया और यहाँ से इधर उसी तरह इस साइड भी होगा। अब ये काउंटर फ्लो, ये cross flow cooling tower भी ना, ये भी दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक तो मैंने जो यहाँ पे दिखाया कि ये cross flow cooling tower यहाँ पे, ये एक जो मैंने यहाँ पे दिखाया, यहाँ पे आप देखो कि दो सेक्शन है, यहाँ पे इधर से भी फ्लो हो रहा है और यहाँ पे एक ये है, तो ये double flow cross flow cooling tower है। जबकि यहाँ पे एक साइड से पूरा इंक्लोजर है, एक ही साइड में फील है और इसको single flow cross flow cooling tower बोलते हैं। तो ये दोनों तरह के कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है। और एक्चुअली में क्या है, cross flow cooling tower subdivided in by number of fill banks and air inlet that are served by each fan. And दूसरा single flow type remaining three side of the tower being closed. और ये कब देखते हैं, जब देखते हैं कि एयर का फ्लो एक ही डायरेक्शन से मिल पा रहा है, बाकी जगह से रास्ता रेस्ट्रिक्टेड है या विंड का डायरेक्शन इस तरह से ही है उस लोकेलिटी में, तो एक ही साइड का बना देते हैं, तो single flow cross flow cooling tower भी होता है, ठीक है। तो ये हमने दोनों टाइप के cooling tower के बारे में समझ लिया। तो थोड़ा सा एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में भी बात करते हैं। हमने कुछ पॉइंट ऑलरेडी डिस्कस किए हैं, उसी को थोड़ा सा यहाँ एलोबरेट करते हैं। Cross flow cooling tower, counter flow cooling tower. Cross flow cooling tower में मैं बोला कि आप इंस्पेक्शन कर सकते हैं during the tower operation, visual inspection inside और आउटसाइड दोनों साइड से देख सकते हैं, लेकिन आप काउंटर फ्लो में आपका शटडाउन मैंडेटरी होगा और विजुअल इंस्पेक्शन आप सिर्फ इनसाइड से कर सकते हो, बाहर से तो आप कर ही नहीं सकते, इवन शटडाउन में भी नहीं कर सकते। दूसरा, access to fill media is easier, hence minimum effort during maintenance. Fill media तक आप आसानी से जा सकते हो। और यहाँ डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट क्यों है, क्योंकि एक साइड से आपका पूरा इंक्लोजर है ना, तो इसलिए इवन शटडाउन में भी डिफिकल्ट है, तो उस हिसाब से मेंटेनेंस में भी दिक्कत है। तो ये तो आपका फील के करस्पॉन्डिंग। और वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में भी बताया था कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन है क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन पाइप्स नहीं है, तो इसलिए इंस्पेक्शन भी इजी है, जबकि वहां पे पाइप्स अंदर चोक हो गए कि नहीं, इसलिए ये मुश्किल है। और शटडाउन, बिना शटडाउन के आप इसको नहीं देख सकते डिस्ट्रीब्यूशन का कि डिस्ट्रीब्यूशन ठीक हो रहा है कि नहीं। और वहां पे क्या है, सिर्फ नोजल्स लगे हुए हैं, पाइप्स तो है ही नहीं, तो नोजल को आप आसानी से क्लीन कर लो, दोबारा लगा दो। जबकि यहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, तो इसलिए ये कंप्लीट रिप्लेसमेंट ही लगता है, मेंटेनेंस भी नहीं हो पाता है, क्योंकि बहुत सारा चोक हो जाता है तो पूरा लाइन चेंज करनी पड़ती है।
लेकिन इसमें काउंटर फ्लो में एक बड़ा एडवांटेज है कि इंक्लोजर होने की वजह से एल्गी फॉर्मेशन, एल्गी फॉर्मेशन कम होता है, ठीक है। तो ये दोनों तरह के cooling tower देखने में आते हैं और ये दोनों तरह के बारे में मैंने एक ब्रीफ डिस्कशन रखा है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो, अ, अच्छा लगा होगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बात करेंगे, अ, cooling tower के परफॉर्मेंस पैरामीटर के बारे में। हम लोग बात करेंगे कि रेंज क्या होता है, अप्रोच क्या होता है, इफेक्टिवनेस क्या होती है, इवेपोरेशन लॉस कैसे कैलकुलेट करते हैं, ब्लो डाउन लॉस कैसे कैलकुलेट करते हैं, एल बाई जी रेशियो क्या होता है, उसका इंपैक्ट क्या होता है, इस सब के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे और वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो, अ, टॉपिक होगा परफॉर्मेंस पैरामीटर को लेकर के, ठीक है। तो धन्यवाद, वीडियो को यहीं स्टॉप करते हैं। Thank you.